नमस्कार बच्चों, मैं Vijay Virendra, vocational teacher, government senior secondary school Kotkala, आप सभी का I T E S channel पर स्वागत है। Class tenth Excel, class tenth में जो है माइक्रोसॉफ्ट Excel का जो है टॉपिक रहेगा यहाँ पे conditional formatting. Conditional formatting allow you to change the formatting. Conditional formatting जो है आपको अलाउ करता है आप अपने जो है सेल की फॉर्मेटिंग जो है चेंज कर सकते हो। फॉर्मेटिंग कैसे हो सकती है आपकी? Font colour, border, shading of the cells based on the value in it. उस सेल की वैल्यू जो है वो एक पर्टिकुलर कंडीशन के ऊपर जो है उसका फॉर्मेट जो है चेंज किया जाएगा। फॉर्मेट जो है हमारे पास font colour हो सकता है, border हो सकता है, shading हो सकती है। यस, आप लोग जो है इसको मैनुअली कर सकते हैं, परंतु आपके पास अगर ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा है, बहुत ज़्यादा मात्रा में डाटा रहेगा, तो उसको करने में आपको टाइम और मेहनत बहुत लगती है। उससे बचने के लिए हमारे पास क्या है, Conditional Formatting जो है Excel का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। With the help of conditional formatting जो मैं अपने डाटा जो है वैल्यूज़ है उसको फॉर्मेट कर सकता हूँ, font colour, border और shading with the of the cell based on the value in it. किसी एक पर्टिकुलर कंडीशन पे उसको चेंज कर सकता हूँ। Conditional Formatting जो है Excel के अंदर, इसके अंदर आप हाईलाइट कर सकते हो किसी सेल के वैल्यूज़ को। हाईलाइट इन द सेंस भाई आप उस वैल्यू को हाईलाइट करनी है जो अबव 70 है, या किसी वैल्यू से ग्रेटर देन है, या किसी एक वैल्यू से वो लेस देन है, उसको हाईलाइट कर सकते हो। या आपके पास एक टेबल है, उसके अंदर मान लो आपके पास 100 बच्चे हैं, आपने वो टॉप 10 स्टूडेंट्स निकालने हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। या बॉटम के 10 बच्चे निकालने हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। या टॉप 10% निकालने हैं, या डाटा बार्स में डाटा की वैल्यू जो है वो बार के अंदर शो करनी है, तो अब आप Conditional Formatting का इस्तेमाल कर सकते हो। Conditional Formatting जो है वो आपके होम टैब के अंदर स्टाइल्स ग्रुप में Conditional Formatting जो है आपको मिलेगी। Conditional Formatting पे क्लिक करने पर आपको ड्रॉप डाउन मेनू जो है सामने आपके विजिबल हो जाएगा, आपके सामने आएगा। ड्रॉप डाउन मेनू के अंदर आपके पास हाईलाइट, टॉप ऑब्लिक बॉटम जो है, डाटा बार्स, कलर स्केल्स आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे। जब भी आप कंडीशन लगाते हो, अब यहाँ पे कंडीशन लगाई है ग्रेटर देन, ग्रेटर देन यानी कि हमें वो वैल्यू बतानी है किससे ग्रेटर देन हो। यहाँ पे हमने फीड किया 75 अगर उस रेंज के अंदर अगर वैल्यू जो है कोई भी वैल्यू 75 से अबव है, यानी 76 77 कुछ भी अगर ग्रेटर देन है 75 से अबव जो वैल्यू रहेगी वो क्या हो जाएगी, लाइट रेड फिल। उसके अंदर क्या है, लाइट रेड फिल हो जाएगा, यानी बैकग्राउंड जो है वो लाइट कलर का रेड रहेगा और जो टेक्स्ट है वो हमारा डार्क रेड कलर का हो जाएगा। जैसे यहाँ पे कंडीशन लगाई है, उसके अंदर क्या है, अबव जो है 80 से जो है 75 से जो अबव है वो क्या कर दिया हमने ग्रीन कलर के शो कर दिए, और जो 75 से बिलो है वो क्या हो गया हमारे 70 जो है रेड कलर के हुए, वो ग्रीन कलर के हैं वो। और 75 जो ना तो 75 से क्या है बिलो है, ना ही 75 से ग्रेटर है, तो 75 अकेला जो है वो क्या हो जाएगा, एज it is रहा, वो ब्लैक कलर ही रहा। एक नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। मंथ्स हमें दिए हुए हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। अब यहाँ पर यूनिट सोल्ड है, जनवरी में जो है 34, फरवरी में 85, मार्च में 90, अप्रैल 60, मई 87, जून 45। यहाँ पर हमने कंडीशन लगाई है ग्रेटर देन 70, जो वैल्यू 70 से अबोव है यानी 70 से ग्रेटर है, 70 से बड़ी वैल्यू है, वो क्या हो जाए हमारा, उसका बैकग्राउंड क्या हो जाए, रेड कलर का बैकग्राउंड हो जाए। तो यहाँ पे हमने क्या है 85, 90, 87, ये सब तीनों वैल्यू जो है बड़ी है 70 से, तो इनके बैकग्राउंड में क्या होगा, रेड कलर हो गया। नेक्स्ट कंडीशन लगाते हैं हम लेस देन 40। लेस देन 40 के अंदर क्या हुआ, वो वैल्यू जो 40 से स्मॉल है, छोटी है, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही वैल्यू है जनवरी की 34 जो है वो क्या है 40 से स्मॉल है, तो यहाँ पे क्या है उसका कलर क्या हो गया ग्रीन। बाकी हमारा 60 और 45 जो है ये बीच की वैल्यू है, ना तो 70 से बड़ी है ना ही 45 से 40 से स्मॉल है, तो ये दोनों कलर क्या रहे हमारे एज it is रहे। तो स्टूडेंट्स आपको समझ में आया होगा कि किस तरह हमने Conditional Formatting का इस्तेमाल करते हैं किया है। With the use of conditional formatting जो है मैं अपने डाटा को जो है अलग से फॉर्मेट कर देख सकता हूँ। फॉर्मेटिंग विद क्या क्या हो सकता है हमारा, कलर shading, border और कलर। Conditional Formatting जो है वो चेंज करता है, change the formatting. Conditional Formatting जो है change the formatting like border, colour, shading, तीन चीज जो है चेंज करता है, border, colour और shading. Conditional Formatting जो है वो एक पर्टिकुलर कंडीशन के ऊपर उस वैल्यूज़ को उसका फॉर्मेट चेंज करता है, उसको क्या करता है border चेंज कर देगा उस वैल्यूज़ का, या उसका कलर चेंज करेगा, या उसका shading. हमारे पास एक टेबल है, टेबल में हमारे पास roll number, name, English, Hindi, math, science, IT. Average है, एवरेज में हमारे पास क्या है उस रिकॉर्ड जो है उसका एवरेज देखी हुई है 64.8, 76, 67 ये अलग अलग डिफरेंट टाइप्स की हमारे पास एवरेज है। अब हमने इस एवरेज के ऊपर जो है हमने यूज़ करना है Conditional Formatting. Conditional Formatting जो है टैब आपको बता रखा है, होम टैब के अंदर है हमारे पास, home tab styles group conditional formatting. जैसे हम क्लिक किया हमारे पास ये आ गया। अब यहाँ पे हम ग्रेटर देन पे यूज़ किया है, ग्रेटर देन कौन सी वैल्यू चाहिए हम ग्रेटर देन, तो अलग अलग वैल्यूज़ हैं। हमने यहाँ पे यूज़ किया सेवेंटी, सेवेंटी से अबव वैल्यू जो है वो रेड कलर की हो गई है। यहाँ पे वापस मैंने सेलेक्ट किया है, वापस वहीं पे जाता हूँ। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँ लेस देन, लेस देन में वैल्यू जो है फीड कर रहे हैं, फीड किया फिफ्टी विद रेड कलर तो अब ऑलरेडी है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ग्रीन कलर, ओके। तो आप देखते हो 75, 70 जो फिट किया है उससे ऊपर क्या है हमारे पास 76 है, तो वो रेड कलर का, 50 से बिलो किया 24, 15, 30। तो इस तरह जो है हमने उस कंप्लीट रेंज को जो है कलर जो है Conditional Formatting के साथ चेंज कर दिया। अगर इसको फॉर्मेट करना है, ये हटानी है कंडीशन, तो कंडीशन रिमूव करना है तो सेम रहेगा, Conditional Formatting में जाके क्लियर रूल कर देंगे।